दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। दोस्तों bpsc के चेयरमैन सर श्री अतुल प्रसाद जी का दो ट्वीट आया है जो आपके लिए महत्वपूर्ण है अगले एग्जाम को लेकर भी, और जो रिजल्ट है पिछले bpsc tre 1.0 का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसको लेकर, तो वो आपके लिए देखना काफी आवश्यक है। तो पहले यहाँ पर जो लेटेस्ट ट्वीट है वो मैं आपको दिखा देता हूं कि candidate must be wary of dream merchants, result और supplementary result can be only for as many as vacancy, uh, as many vacancies as provided by the department and not on some imaginary figure based on misinterpretation of rule or on some wishful thinking or in on some uh, क्या कहते हैं mischievous rumor or on all of this। तो यहां पर यह कहना चाह रहे हैं कि भैया जो अभ्यर्थी है ना, आप ऐसे लोग जो आपको ऐसे ख्याली पुलाव पकाते हैं उससे आप सावधान रहिए। तो जो रिजल्ट आया है या जो फिर से सप्लीमेंट्री यानी कि सेकेंड रिजल्ट निकलेगा bpsc tre 1 का, वो उतने सीट के लिए निकलेगा जितना विभाग के द्वारा दिया गया है ना, ना कि कुछ लोग रूल को अपने हिसाब से समझने लगे हैं या कुछ अपना चाहते हैं कि ऐसा हो या कुछ ऐसे काल्पनिक आंकड़े दे देते हैं, तो उस हिसाब से रिजल्ट नहीं निकलेगा, यानी कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं निकलेगा जो दोबारा मौका मिलने वाला है कि अपने हिसाब से लोग जोड़ लिया, इतना नम, इतना कैंडिडेट फ्री है या इतना छोड़ दिया। तो जो विभाग का एक्चुअल डेटा उसी पर होगा, और कुछ लोग रूल को समझ भी नहीं रहे हैं सही तरीके से, ऐसा इनके ओवरऑल कहने का मतलब है। तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट ये निकालेंगे लेकिन विभागीय डेटा के आधार पर ही, ना कि हमारी मतलब हमने अगर कुछ और सोच रखा है उसके आधार पर, ऐसा कुछ। और दूसरा ट्वीट जो इन्होंने रात में लेट नाइट किया था उसमें इन्होंने बताया था कि we are planning to have CCPT, यानी कि अलग अलग एग्जाम्स के बारे में बताया था कि कब होगा। उसी प्रकार से उन्होंने टीआरई के बारे में भी लिखा कि teaching recruitment exam is also likely to be held in the last week of August everywhere. तो वही 20 से 30 अगस्त के बीच में हर साल आपको जो है टीआरई होगा। अब तो आप टीआरई 3.0 आप मान के चलिए 20 से 30 अगस्त आपका यहाँ पर 2024 में, फिर इसी प्रकार से टीआरई 4 ऐसे करके चलते रहेगा। तो हर साल आपका ये होगा। तो हर साल जितना भी रिटायरमेंट होगा या जो भी सीट वैकेंट होगा किसी वजह से, उन सबको जोड़ के अभी तो लगभग 50,000 से ज़्यादा ही सीट होगा टीआरई 3.0 में। तो एक बड़ी एक तरह से कहिए कि अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। तो ये ट्वीट है और इससे जो टीआरई 1.0 है उसका भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट उन्होंने अपने डेटा के बेसिस पर बोला है, और ये हर साल होगा। ये दो अपडेट है दोस्तों। बाकी आप लोग जो टीआरई 2.0 है, आप लोगों ने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया होगा, मैंने रात ही वीडियो बना दिया था, और डाउनलोड कर लीजिए और पढ़ाई करते रहिए। और Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर भी लगातार हम लोग क्लासेस दे रहे हैं, क्लासेस करिए, और पीडब्ल्यू ऐप पर भी आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे। Thank you very much and all the best for examination. Bye bye, जय हिंद।